सो गाइज, आज का जो ये वीडियो होने वाला है ये बहुत ज़्यादा क्वेश्चन वाला होने वाला है, क्योंकि अभी बहुत सारे लोग सोच रहे हैं कि हमें जो है HDFC bank का मनी बैक क्रेडिट कार्ड ले लेना चाहिए। लेकिन एक मिनट रुको, अगर आप भी HDFC bank का मनी बैक क्रेडिट कार्ड लेने के बारे में सोच रहे हैं तो आपको ये वीडियो अंत तक जरूर देख लेना चाहिए, नहीं तो आपका जो है थोड़ा नुकसान हो सकता है, आपको बहुत सारी चीज़ों से कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ सकता है। आज की इस वीडियो में मैं आपको इसी credit कार्ड का पूरा रिव्यू देने वाला हूँ, क्या चीज़ें इस credit कार्ड में अच्छी है, क्या बुरी है, इसके फीचर्स एंड चार्जेस के बारे में पूरी जानकारी देने वाला हूं और साथ ही यह भी बताऊंगा इस credit कार्ड के लिए आप कैसे अप्लाई कर सकते हैं। तो हेलो दोस्तों, मेरा नाम है जतिन और आपका स्वागत है मेरे चैनल Jatin Saini Tech पर। अगर आपको ये वीडियो पसंद आएगा तो लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन को भी जरूर प्रेस कर लीजिएगा। तो चलिए दोस्तों, वीडियो शुरू करते हैं। तो चलिए दोस्तों, वीडियो की शुरुआत करते हैं इस credit कार्ड की अच्छाइयों के साथ। सबसे पहले मैं आपको बताऊंगा इस credit कार्ड के फीचर्स के बारे में, उसके बाद मैं आपको बताऊंगा कि अगर आप इस credit कार्ड को लेना चाहते हैं तो आपके अंदर क्या एलिजिबिलिटी होनी चाहिए। उसके बाद मैं बताऊंगा इस credit कार्ड के क्या चार्जेस आपको देने पड़ेंगे अगर आप इस credit कार्ड को लेते हैं। उसके बाद बाद में बात करेंगे इस credit कार्ड को लेने का प्रोसेस क्या है, कैसे इसको अप्लाई किया जाता है। तो सबसे पहले फीचर्स की मैं बात करूँ, अगर आप इस credit कार्ड को लेते हैं और डेढ़ सौ रुपीज़ कहीं पर भी स्पेंड कर देते हैं तो आपको दो रिवार्ड पॉइंट यहाँ पर दिए जाते हैं। और वहीं पर अगर आप डेढ़ सौ रुपीज़ ऑनलाइन में स्पेंड करते हैं तो आपको चार रिवार्ड पॉइंट दिए जाते हैं। और दोस्तों, अगर आप इस credit कार्ड के द्वारा एक क्वार्टर में पचास हजार रुपीज स्पेंड कर देते हैं तो आपको पाँच सौ रुपीज़ का गिफ्ट वाउचर बिल्कुल फ्री में मिल जाता है और आप एक साल में दो हजार रुपीज़ के गिफ्ट वाउचर बिल्कुल फ्री में प्राप्त कर सकते हैं। तो अगले कुछ फीचर्स की बात करें तो यहाँ पर आपको जीरो कॉस्ट लाइबिलिटी का फीचर देखने को मिल जाता है। इसका मतलब है कि अगर आपका credit कार्ड जो है चोरी हो जाता है या फिर खो जाता है तो आपको पहले 24 घंटे के अंदर HDFC के कॉल सेंटर में कॉल करके बता देना है, तो उस कंडीशन में आपको कोई खतरा नहीं होगा, आपका कोई नुकसान नहीं होगा अगर कोई भी फ्रॉड ट्रांजैक्शन होती है आपके credit कार्ड के द्वारा। और यहाँ पर जो है आपको 50 दिन का इंटरेस्ट फ्री credit पीरियड मिलता है। आप शॉपिंग करते हैं तो पहले 50 दिन तक आपको कोई भी इंटरेस्ट यहाँ पर नहीं देना पड़ेगा। और साथ ही दोस्तों, इस credit कार्ड में आपको रिवॉल्विंग credit का फीचर भी देखने को मिल जाता है। तो चलिए आगे बात कर लेते हैं कुछ और फीचर की। तो इस credit कार्ड में आपको फ्यूल सरचार्ज वेवर भी देखने को मिल जाता है। एक परसेंट का फ्यूल सरचार्ज वेवर आप ले सकते हैं सभी फ्यूल स्टेशन पर पूरे इंडिया में। आपको मिनिमम ट्रांजैक्शन चार सौ रुपीज़ की करनी होगी और मैक्सिमम कैशबैक आप ढाई सौ रुपीज़ का ले सकते हैं। Welcome benefit की बात करूँ, अगर आप इस credit कार्ड को लेते हैं तो पाँच सौ कैश पॉइंट आपको बिल्कुल फ्री में मिल जाते हैं, जो कि एप्लीकेबल रहेंगे आपके credit कार्ड की मेंबरशिप फीस की पेमेंट पर। अगर आप इस credit कार्ड के द्वारा पहले नब्बे दिन के अंदर बीस हजार रुपीज स्पेंड कर देते हैं तो आपकी पहले साल की मेंबरशिप फीस कट हो जाती है, वो आपको नहीं देनी पड़ती है। तो आगे बात करें कुछ और फीचर की, तो रिन्यूअल ऑफर आपको देखने को मिल जाता है, जो मैं आपको पहले ही बता चुका हूं। दोस्तों, स्मार्ट ईएमआई का फीचर आपको इसमें मिल जाता है, जो कि मुझे काफी अच्छा लगता है। मान लीजिए आपने कोई बड़ी शॉपिंग कर लिया, बड़ा खर्चा कर दिया credit कार्ड के द्वारा, तो आप उसको बैंक को आसान किस्तों में दे सकते हैं, जिसे हम बोलते हैं स्मार्ट ईएमआई को कॉन्टैक्टलेस पेमेंट का भी आपको इसमें फीचर देखने को मिल जाता है। आप यहाँ पर दो हज़ार रुपीज़ की कॉन्टैक्टलेस पेमेंट कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों अब बात कर लेते हैं रिवार्ड पॉइंट यानी कैश पॉइंट की। आप जो यहाँ पर जो कैश पॉइंट कमाएंगे, रिवार्ड पॉइंट कमाएंगे, इनकी क्या वैलिडिटी रहेगी, क्या वैल्यू रहेगी, कहाँ पर इनको आप यूज कर सकते हैं, चलिए सब कुछ देख लेते हैं। रिवार्ड पॉइंट की जो वैल्यू रहेगी वो एक रिवार्ड पॉइंट की वैल्यू रहेगी बीस पैसा अगर आप इन्हें खर्च करते हैं स्टेटमेंट बैलेंस के थ्रू। लेकिन अगर वहीं पर आप इन्हें फ्लाइट बुकिंग, होटल बुकिंग में यूज करते हैं तो वहां पर इनकी वैल्यू पच्चीस पैसे हो जाती है। यहाँ पर अगर आप इन्हें स्टेटमेंट बैलेंस के थ्रू रिडीम करते हैं तो आपके पास पच्चीस सौ रिवार्ड पॉइंट मिनिमम होने चाहिए रिवार्ड पॉइंट को रिडीम करने के लिए। रिवार्ड पॉइंट की वैलिडिटी की बात करूं तो यहाँ पर आपके जो रिवार्ड पॉइंट है वो केवल दो साल तक वैलिड रहेंगे, दो साल के बाद वो एक्सपायर हो जाएंगे अगर आप उनको यूज नहीं करेंगे। तो अब बात कर लेते हैं इस credit कार्ड को लेने के लिए आपके पास क्या एलिजिबिलिटी होनी चाहिए। तो बात कर लेते हैं इस credit कार्ड की एलिजिबिलिटी की। यहाँ पर जो ये credit कार्ड है वो सैलरीड पर्सन को भी दिया जाता है और सेल्फ एम्प्लॉयड पर्सन को भी दिया जाता है। देखिए अगर आप सैलरीड पर्सन तो आपकी उम्र इक्कीस से साठ के बीच होनी चाहिए और आपकी मंथली इनकम पच्चीस हज़ार रुपीज़ होनी चाहिए। अगर आप कोई खुद का काम करते हैं, आप सेल्फ एम्प्लॉयड हैं, तो आपकी उम्र इक्कीस से पैंसठ के बीच होनी चाहिए और आपकी जो आईटीआर है वो हर साल की छः लाख रुपीज़ आपके पास होनी चाहिए। मान लीजिए आईटीआर आप छः लाख रुपीज़ की अगर आप फाइल करते हैं तो आपको एक credit कार्ड आसानी से मिल जाएगा। अब बात कर लेते हैं सबसे जरूरी चीज़ की, जो है इसके चार्जेस। यहाँ पर दोस्तों इस credit कार्ड को अगर आप लेते हैं तो ज्वाइनिंग फीस पाँच सौ रुपीज़ है और वहीं पर रिन्यूअल फीस भी पाँच सौ रुपीज़ रखी गई है। अब मैं आपको एक और जरूरी बात बताना चाहूँगा, अगर आप इस credit कार्ड को लेते हैं और छः महीने तक आप कोई ट्रांजैक्शन नहीं करते हैं तो आपका credit कार्ड जो है HDFC bank बंद कर देगा, लेकिन उससे पहले एक नोटिस आपको जरूर देगा। तो छः महीने के अंदर एक ट्रांजैक्शन आपको जरूर करनी होगी। अब बात कर लेते हैं कुछ और चार्जेस की। तो यहाँ पर दोस्तों इंटरेस्ट फ्री पीरियड पचास दिन रहेगा, मैंने आपको बता दिया। यहाँ पर कैश एडवांस लिमिट आपको जो है चालीस परसेंट दी जाती है। मान लिया आपने credit कार्ड से पैसे विड्रॉ करने हैं तो उस कंडीशन में आप अपने credit कार्ड की लिमिट का केवल चालीस परसेंट ही विड्रॉ कर सकते हैं। मैं आपको बताना चाहूंगा आपको कभी भी credit कार्ड से पैसे विड्रॉ नहीं करने चाहिए, क्योंकि यहाँ पर बैंक आपके ऊपर बहुत सारे चार्जेस लगा देता है। कैश एडवांस लिमिट जो मैंने आपको इस credit कार्ड की बताई है वो HDFC bank के हर credit कार्ड पर लागू होती है। तो चलिए दोस्तों अब बात कर लेते हैं, अगर आप इस credit कार्ड को लेना चाहते हैं, आपको लगता है credit कार्ड मेरे लिए अच्छा है, मैंने इसके फीचर्स एंड चार्जेस के बारे में पूरी जानकारी ले ली है, तो इसे अप्लाई करने का क्या प्रोसेस है। तो दोस्तों इस credit कार्ड को अप्लाई करने के लिए आपको कुछ नहीं करना है, या तो आप पीछे बैक आ जाइए इसी पेज पर, या फिर आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में जाना है, वहां पर आपको अप्लाई करने का लिंक मिलेगा। जैसे आप उस लिंक पर क्लिक करेंगे आप डायरेक्टली इस पेज पर आ जाएंगे। अगर आप HDFC bank के कस्टमर नहीं हैं तो यहाँ पर आपको अपना मोबाइल नंबर डालना है, नीचे कैप्चा डालना है और नीचे जो आप टर्म्स एंड कंडीशन देख रहे हैं इस बॉक्स को आपको टिक कर देना है। अगर आप HDFC bank के कस्टमर नहीं हैं तो आपको पूरी डिटेल डालनी है, उसके बाद नीचे कंटिन्यू पर क्लिक कर देना है।
उसके बाद आपको यह बताना है आप सैलरीड पर्सन है या सेल्फ एम्प्लॉयड पर्सन है। उसके बाद अपनी इनकम वगैरह बताएंगे तो नेक्स्ट पेज पर आपको पता चल जाएगा कि यह credit कार्ड मुझे मिलेगा या फिर नहीं। जैसे यह credit कार्ड आपके सामने आता है तो उसी वक्त आप इस credit कार्ड को ऑनलाइन ही अप्लाई कर सकते हैं। अगर आप HDFC bank के कस्टमर हैं तो नीचे की तरफ आना है, HDFC bank customer पर आपको क्लिक करना है, ऊपर अपनी कस्टमर आईडी डालनी है, नीचे मोबाइल नंबर डालना है, नीचे इस कैप्चा को फिल कर देना है। उसके बाद आपको लॉगिन पर क्लिक कर देना है। लॉगिन पर क्लिक करते ही आपको अपनी नेट बैंकिंग का पासवर्ड डालना है। फिर आपके सामने वही सेम प्रोसेस आ जाएगा, आपको बताना है आप सैलरीड हैं या सेल्फ एम्प्लॉयड हैं, अपनी इनकम देंगे। उसके बाद आपके सामने यह credit कार्ड आ जाएगा, नीचे अप्लाई का बटन आ जाएगा, आपको अप्लाई पर क्लिक करना है। उसके बाद HDFC bank के credit कार्ड डिपार्टमेंट से आपको कॉल आएगा। अगर आप सैलरीड पर्सन है तो आपको सैलरी स्लिप देनी होगी, अगर आप जो है सेल्फ एम्प्लॉयड पर्सन है तो आपको अपना आईटीआर देना होगा। उसके बाद आपको बड़ी ही आसानी से ये credit कार्ड मिल जाएगा। तो दोस्तों ये पूरा तरीका है इस credit कार्ड को लेने का। आशा करता हूँ आप समझ गए होंगे कि यह credit कार्ड मेरे लिए अच्छा है या फिर बुरा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो दोस्तों वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन को भी जरूर प्रेस कर लीजिएगा।